ज़्यादा देर तक देखेंगे तो आपका वॉच टाइम जो है जल्दी कंप्लीट होगा। उसके बाद ही ये गूगल एडसेंस अकाउंट आता है और इसके बाद आपके अकाउंट में पैसे आने लगते हैं। इसके लिए आपको एक अच्छा कैमरा चाहिए जिसकी क्वालिटी बहुत अच्छी हो, जो कि न्यू यूट्यूबर्स है उनका एक सपना होता है कि जल्दी से जल्दी ये कार्ड आ जाए। हे गाइस, स्वागत है आपका फिर से हमारे एक न्यू वीडियो में। और आज हमारी YouTube फैमिली जो है लगभग दस हज़ार की हो चुकी है, दस हज़ार सब्सक्राइबर्स कंप्लीट हो चुके हैं। और आज मैं आपके साथ कुछ शेयर करने वाला हूं। मैं अपनी YouTube जर्नी के बारे में आपको बताने वाला हूं कि मैंने कब से वीडियो बनाना स्टार्ट किया था, कितना टाइम मुझे लगा ये गूगल एडसेंस अकाउंट आने में। और इससे पहले मैं बता दूं ये गूगल एडसेंस अकाउंट है और जितने भी यूट्यूबर्स हैं ना, जो कि न्यू यूट्यूबर्स हैं, उनका एक सपना होता है कि जल्दी से जल्दी ये कार्ड आ जाए, जिससे क्या होता है कि जो आपकी जो अर्निंग है वो स्टार्ट हो जाती है। तो ये है गूगल एडसेंस अकाउंट। ये कब आया, इसे पाने में मुझे कितना टाइम लगा, मेरी YouTube जर्नी की मैंने कैसे स्टार्ट किया था, वो सारा कुछ मैं आज आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। तो गाइज़ देखो क्या है ना कि मुझे गाड़ियों में बहुत इंटरेस्ट है, मुझे काफ़ी अच्छा लगता है इसके बारे में वीडियो बनाना। तो ये है मेरी गाड़ी ब्रेज़ा, जिसे मैंने लगभग 2023 सितंबर के आसपास लिया था। मैं अपनी YouTube चैनल भी ना लगभग उसी टाइम मैंने क्रिएट किया था 2023 सितंबर के आसपास। तो उस समय से मैं वीडियो बना रहा हूँ। अब ये गूगल एडसेंस अकाउंट कब आया है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। देखो सबसे पहले तो आपको ये समझना है ना कि गूगल एडसेंस, जैसे बहुत से लोग सोचते हैं कि जल्दी से जल्दी आ जाए, तो इसके लिए आपको क्या-क्या ज़रूरी चीज़ें हैं, मतलब क्या आपके यूट्यूब में होना चाहिए जिससे आप इसे पा सकते हो। तो इसे पाने के लिए आपकी जो यूट्यूब वीडियो है ना वो चार हज़ार घंटे पूरे होने चाहिए और वन थाउजेंड सब्सक्राइबर्स जो है वो पूरे होने चाहिए। उसके बाद ही ये गूगल एडसेंस अकाउंट आता है और इसके बाद आपके अकाउंट में पैसे आने लगते हैं। जितने भी व्यूज़ आएंगे, जितने भी रीच आएंगे, उस हिसाब से आपके अकाउंट में पैसे आते हैं। तो इसे पाने में मुझे कितना टाइम लगा था तो ये मैं बता दे रहा हूँ। इसे पाने में मुझे लगभग पैंतालीस दिन लगे थे। मुझे आ, मेरी जो चैनल है ना, ये जो आप अभी गैरेज मेरा जो अपना चैनल है, ये लगभग पैंतालीस दिन में मोनेटाइज हो गया था। इसमें मैंने पंद्रह बीस वीडियो डाल दिए थे पैंतालीस दिन में, और उसी टाइम में ये मोनेटाइज हो गया था और ये गूगल एडसेंस अकाउंट उसी समय आ गया था। चार हज़ार घंटे पूरे हो गए थे, वन थाउजेंड जो है सब्सक्राइबर्स पूरे हो गए थे। तो मैंने सोचा था कि जब हमारी YouTube फैमिली जो है वो दस हज़ार की हो जाएगी, दस हज़ार लोग इससे जुड़ जाएंगे, तो मैं आपके साथ ये शेयर करूंगा। तो आज वो समय आ गया है। YouTube हमारी जो फैमिली है लगभग दस हज़ार की हो गई है, दस हज़ार फैमिली, दस हज़ार लोग इससे जुड़ चुके हैं और आज मैं आपके साथ ये शेयर कर रहा हूँ। तो देखा जाए तो भाई क्या है ना कि अपनी जो मैं वीडियो बनाना स्टार्ट किया था तो लगभग आज से आठ नौ महीने हो गए हैं। आठ नौ महीने में लगभग दस हज़ार लोगों ने इतना प्यार दिया है, इसके लिए मैं सभी का दिल से धन्यवाद कहूँगा। और जो भी नए यूट्यूबर्स हैं ना, उनके लिए क्या होता है ना, ये गूगल एडसेंस एक सपना होता है कि जल्दी से गूगल एडसेंस आ जाए और वो भी कुछ अर्निंग करने लगे। मैं आ, सभी के लिए विश भी करूंगा कि आप सभी का ये गूगल एडसेंस बहुत जल्दी आ जाए, लेकिन इसे पाने के लिए कुछ आपको ना कुछ अलग करना पड़ता है। अपने जो आपका शौक़ है ना उसके हिसाब से आपको वीडियोस बनाने पड़ते हैं, अच्छे कंटेंट आपको चाहिए होते हैं, कुछ अच्छे कैमरेज चाहिए होते हैं, क्योंकि अगर आप चाह रहे हो ना कि आपकी वीडियो वायरल हो, आपकी वीडियो को ज़्यादा लोग देखें, तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ता है ना, इसके लिए आपको एक अच्छा कैमरा चाहिए जिसकी क्वालिटी बहुत अच्छी हो। दूसरा जो है आपको एक माइक चाहिए जिसकी साउंड क्वालिटी काफ़ी अच्छी हो, और कुछ जो है ना आजकल जैसे ट्राइपॉड वगैरह है जिससे आप पकड़ के भी ब्लॉग बना सकते हो, कुछ स्टैंड्स आते हैं वो भी कर सकते हो। तो ये सब कुछ ज़रूरी चीज़ें हैं, अगर ये सब आप अपने पास रखोगे तो लोग आपकी वीडियो को अच्छी तरह देखेंगे, सुनेंगे, क्योंकि क्वालिटी अच्छी रहेगी तो देखेंगे और साउंड अच्छी रहेगी तो सुनेंगे भी, ज़्यादा देर तक देखेंगे तो आपका वॉच टाइम जो है जल्दी कंप्लीट होगा। तो आ, मेरे पास भी एक फ़ोन था जिससे मैं वीडियो बनाता था, आ, कैमरा क्वालिटी काफ़ी अच्छी थी और आप सभी लोगों ने इतना प्यार दिया जो कि 40 से 45 दिन में ही ये गूगल एडसेंस मुझे मिल गया था। लेकिन 10,000 जो मैंने सोचा था कि 10,000 यूट्यूब फैमिली कंप्लीट हो जाएगी उसके बाद ही मैं आपके साथ शेयर करूँगा, तो आज मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। और दूसरी बात ना ये कि मैं सभी नए यूट्यूबर्स जो है ना उनके लिए एक बात कहना चाहूँगा कि आप दूसरे का देखा देखी वीडियो मत बनाओ। आपको इंटरेस्ट है किसी और चीज़ में और दूसरा का देख कर कि अरे ये वाला वीडियो ज़्यादा चलता है तो मैं इसमें वीडियो बना रहा हूँ, तो ये काम भाई आप मत करो। इससे क्या होगा ना कि आप एक महीने, दो महीने करोगे, तीन महीने, छः महीने करोगे, उसके बाद आप खुद बोर हो जाओगे उस चीज़ से और आपको लगेगा कि यार मैंने बेकार किया, और आपका जो भी इतना दिन का मेहनत है ना वो बेकार चला जाएगा। इसलिए आपको जिस चीज़ में इंटरेस्ट है उसमें वीडियो बनाओ, उसमें कंटेंट आप खोजो, अच्छी अच्छी कंटेंट निकालो, खुद से निकालो। देखो भाई, कोई यूट्यूबर, जितने भी यूट्यूबर्स बड़े बड़े हैं ना, सब यार मतलब सब जीरो से ही ऊपर उठे हैं और सभी ने अपना मतलब अपना माइंड को यूज़ करके ही ना अच्छे कंटेंट ला कर के ही उतने ऊपर गए हैं। तो आप भी आप भी उतने ही हो जितने कि बड़े यूट्यूबर्स हैं। तो आप इस चीज़ को समझो, खुद पर विश्वास रखो और ख़ुद से कंटेंट क्रिएट करो। उसे हो सके तो रात में थोड़ा आधा घंटा एक घंटा टाइम दो, उसे लिखो कहीं पर, डायरी पर एक लिखो कि आज ये कंटेंट मन में आया है तो उसे लिखो। तो उससे क्या होगा ना, आपको कंटेंट ना बहुत सारे हो जाएंगे और आपका दिमाग में आएगा कि इस दो कंटेंट को मिला के हम लोग एक वीडियो बना सकते हैं। तो ऐसा आपको करना होगा।
इससे क्या होगा कि बहुत ही जल्दी आपकी जो YouTube जो आ, जो क्राइटेरिया है 4000 वॉच टाइम और 1000 सब्सक्राइबर्स का, वो कंप्लीट हो जाएगा। अब ये 4000 वॉच टाइम क्या बहुत सारे वीडियो से चाहिए क्या फिर एक ही वीडियो से हो सकता है? तो मैं बता दूं, अगर आपने एक शॉर्ट्स वीडियो भी डाला है और उससे आपके एक वन थाउजेंड जो सब्सक्राइबर्स पूरे हो जाते हैं ना, तो सब्सक्राइबर्स का जो क्राइटेरिया था ना वो कंप्लीट हो चुका है। अब आपको चाहिए कि वॉच टाइम, वॉच टाइम के लिए अगर आपने एक वीडियो भी डाला और वायरल हो गया तो वही वॉच टाइम आपका पूरा कर देगा। ऐसा मेरी एक और भी यूट्यूब चैनल है जो कि मैं पर्सनल ब्लॉग करता हूँ, उसमें मेरी एक वीडियो ना वॉच टाइम को कंप्लीट कर चुकी है। बाकी जो सब्सक्राइबर्स है वो अभी कुछ बचे हुए हैं, एक दो सौ सब्सक्राइबर्स बचे हुए हैं। उसके बाद हमारा जो वो भी यूट्यूब चैनल है ना वो भी कंप्लीट हो जाएगा। एक और मैं आपको बात बता दे रहा हूँ, देखो क्या होता है ना कि कभी-कभी जो Adsense, Google AdSense account आने में आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, एक से दो महीने में आ जाते हैं, और कभी-कभी ना सालों लग जाते हैं, दो साल तीन साल। मेरा एक और यूट्यूब चैनल है जिसे मतलब जिसकी जो गूगल एडसेंस आने में ना लगभग तीन साल लग गए। तो ऐसा भी होता है, आप अपने इंटरेस्ट से ही वीडियो बनाओ। उस समय ऐसा इसलिए हुआ, इतने साल इसीलिए लग गए उसमें आने में क्योंकि उस समय मेरे पास अच्छे फ़ोन्स नहीं थे, अच्छे माइक नहीं थे और मैंने उतना ध्यान नहीं दिया था। और जब मैं फुल फोकस होकर इसमें मैं ध्यान दे रहा हूँ तो 40 से 45 दिन में ही चैनल मोनेटाइज हो जा रहा है, गूगल एडसेंस अकाउंट भी आ चुका है और कुछ अच्छी खासी अर्निंग भी हो जा रही है। तो अगर आप भी चाहते हो अच्छी खासी अर्निंग करना, आप भी चाहते हो अपने इंटरेस्ट के, अब आपका जो इंटरेस्ट है उसमें वीडियो बनाना, तो आप ज़रूर बनाओ। मैं सभी के लिए विश करूंगा कि आपका जो है गूगल एडसेंस अकाउंट जल्दी जल्दी आ जाए। और अगर आपको कहीं भी कुछ ऐसा डाउट है इस वीडियो में कि आ, कैसे कंप्लीट करना है, तो आप कमेंट करो, मैं उसके लिए आपको रिप्लाई भी दूंगा। और सबसे बड़ी बात कि अब हमारी जो वीडियो है ना बहुत ही अलग तरीके से आएगी। जो हमारी अगली वीडियो आएगी कार से, कार के ऊपर, जिसमें हम लोग बहुत सारी कंपैरिजन वीडियो भी करेंगे। पुरानी स्विफ्ट हो गई, नई ब्रेजा हो गई, पुरानी स्विफ्ट हो गई, पुरानी ब्रे और नई स्विफ्ट हो गई, सभी का कंपैरिजन वीडियो लेकर आएंगे। साथ ही माइलेज भी बताएंगे और बहुत सारी चीज़ जो हम लोग अलग से करने वाले हैं वो सारा कुछ जो है अगली वीडियो में आपको मिलने वाला है। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। तब तक के लिए धन्यवाद। कितना मिनट?